आप सभी को मेरा नमस्कार है। आज का जो हमारा व्रत है वो वट वृक्ष की विधि, जो वट सावित्री द्वारा व्रत किया गया था, उसकी विधि है। इसको आप कैसे संपन्न करेंगे वो आज मैं आपको बताती हूँ। हम वैसे तो वट वृक्ष का पेड़ बहुत बड़ा और विशाल होता है। आज हम अगर मेरे घर में एक वट का ये मैंने पौधा लगा के रखा है तो इसे गमले में रखा हुआ है। गमले में रखने से कि आप कभी भी इसकी रोज़ डेली पूजा कर सकते हैं। तो सबसे पहले चौक पूरना है। चौक पूरने के बाद आपको उसमें वट वृक्ष रखना है। वट वृक्ष के जिसे हम उसकी चारों तरफ़ परिक्रमा रख सके, इतना डिस्टेंस रखना है। फिर वट वृक्ष को हल्दी का लेप लगाना है। या उपटन लगाया जाता है। इसमें हल्दी के साथ थोड़ा सा चावल, पिसा हुआ चावल गुल, पिसा हुआ, घुला हुआ चावल मिक्स करके इसमें पूरे पेड़ पर लगाना है। पेड़ पर लगाने के बाद आप देख सकते हैं इसमें क्या क्या सामग्री लगती है। जो ये है नौ लखा हार है, इसको बारह बार हमको एक राउंड बना के एक माला परोना है, माला तैयार करना है। फिर इसमें जो पूड़ी है, पूड़ी लेना है आपको बारह पूड़ी रखते हैं बरगदा और गोल गोल जो आटा होता है, आटे में थोड़ा सा गुड़ मिला के उसको बरगदा बनाया जाता है। उसको अच्छे से सेकने के बाद उसका पूजा की जाती है। ये भी बारह भगवान जी को चढ़ाई जाती है। बारह जो हमको बाद में मेरी सासू द्वारा, सासू माँ द्वारा दिया जाता है। और इसमें जो नौ लखा हार हार जो हमने बनाया है सूत के धागे से, वो आपको पहले भगवान जी को अर्पण करना है मतलब बरगद पेड़ पे चढ़ाना है। फिर जब आप जितनी पूजन सामग्री, फल, फूल जो है और श्रृंगार का सामान सब इस पे चढ़ा देना है। चढ़ाने के बाद इसमें सूत के धागे से परिक्रमा करना है, बारह बारह बार घुमाना है। उसके बाद आपका नेक्स्ट होता है कि आपको भगवान की आरती करना है। आरती करने से पहले पूजन विधि करना है। पूजन की जो व्रत कथा है वो हमारे पास बुक में जनरली मिल ही जाती है। आप व्रत कथा करने के बाद आप इसकी आरती करेंगे और हवन करेंगे। और इसका सबसे मेन ये है कि इसमें बारह चने लिए जाते हैं जो रात को भिगो के रखना पड़ते हैं। और साथ में वट वृक्ष की जो बौड़ी होती हैं, जो कली हैं, जिससे वो वट वृक्ष का जो पत्ते हैं वो निकलते हैं, उसकी जो बौड़ी होती है वो ढाई लेना होती है। और इसके साथ ही उसको गुटकना होता है, सबको एक।